जय हिंद साथियों, तो कैसे हैं आप लोग? आशा उम्मीद है आप अच्छे ही होंगे। मैं himanshu Singh एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल रुक्मिणी प्रकाशन पर। जैसा कि हम लोग SSC GD के लिए मैथ का प्रैक्टिस सेट सॉल्व कर रहे हैं और सॉल्व करने के दौरान ये चीज़ सीख रहे हैं कि क्वेश्चन एग्जाम हॉल में कैसे बनाएं, किस अप्रोच के साथ क्वेश्चन बनाया जाए ताकि हम एग्जाम हॉल में कम समय में क्वेश्चन सॉल्व कर ले। तो उसके लिए आपको दो तीन चीज़ों पर अच्छे से पकड़ होना चाहिए। एक तो आपको हर चैप्टर का कॉन्सेप्ट अच्छे से मालूम होना चाहिए और उस पर पकड़ होना चाहिए। जैसे ही आप क्वेश्चन देखें आप तुरंत आप उस कॉन्सेप्ट को अप्लाई कर दें। उसके साथ साथ जब बड़ा बड़ा कैलकुलेशन आए तो उस कैलकुलेशन को हम यूनिट डिजिट और विभाज्यता के नियम से कैसे कम करेंगे और क्या क्या तरीका है जिस तरीका से हम उस बड़े बड़े कैलकुलेशन को छोटा कर सकते हैं। एक तो ये होता है कि क्वेश्चन को देख के किस क्वेश्चन को हम ऑप्शन से बनाएंगे। इस क्लास को आप पहले अगर देखे होइएगा या इस क्लास में आप आगे कंटिन्यू रहिएगा तो ये चीज आप सीख जाइएगा कि किस क्वेश्चन पे हमको कैसे अप्रोच लेना है। क्वेश्चन बनाने का तो बहुत सारा तरीका होता है, लेकिन किस तरीका से क्वेश्चन बनाए ताकि कम समय में क्वेश्चन बन जाए। और क्लास के बाद इसका पीडीएफ आपको रुक्मिणी प्रकाशन लाइव नाम के टेलीग्राम चैनल पर डाल दिया जाएगा। आप वहां से पीडीएफ लेके और फिर उसी अप्रोच से क्वेश्चन सॉल्व कीजिए और सॉल्व करने के बाद देखिए कि क्या हम कम समय में क्वेश्चन पे अप्लाई कर पाते हैं या नहीं। यदि आप अप्लाई करने लग गए, इसी तरह कुछ सेट का प्रैक्टिस आपका रहेगा तो एग्जाम हॉल में आप कम समय में क्वेश्चन कर लीजिएगा। हम लोग आज का पहला क्वेश्चन देखेंगे, सेट नंबर 19 है आज। यदि एक शंकु के आधार की त्रिज्या और तिर्यक ऊंचाई क्रमशः 13 सेंटीमीटर और 35 सेंटीमीटर है तो शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा। ये फॉर्मूला पर ही है, त्रिज्या दे दिया, तिर्यक ऊंचाई दे दिया, सभी बच्चे फॉर्मूला से सॉल्व करेंगे, लेकिन आप थोड़ा अपना दिमाग लगाइएगा। तो पूछा गया शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल यानी लेटरल सरफेस एरिया। अब लेटरल सरफेस एरिया बोले तो क्या कहिएगा, पाई आर एल होता है फॉर्मूला। सभी बच्चे यहाँ मान रख के और वो सॉल्व करेंगे, लेकिन आप थोड़ा सा हटके सोचते ना तो बोलते मेरा आंसर जो होगा ना आर आ रहा है, यानी आर से गुना होके आंसर आएगा और आर के स्थान पर 13 है, तो कौन सा वैसा ऑप्शन था जो 13 का गुणज था। तो देखिएगा पहला ऑप्शन को ये आपका 13 से नहीं कट रहा है, इस ऑप्शन को देखिएगा ये भी आपका 13 से नहीं कटा, इस ऑप्शन को देखिएगा ये भी आप 13 से नहीं कटा, इस ऑप्शन को देखिएगा तो ये 13 से कट रहा है, यानी बिना बनाए आप आंसर कर सकते थे। कितना आता 1430, 13 का मल्टीपल चेक करके, या फिर पाई आ रहा है तो पाई का मान बाईस बट्टा सात होगा, तो 11 का भी गुणज चेक करते तो कोई ऑप्शन ऐसा नहीं था जो 11 का गुणज होगा डी को छोड़ के। डी को देखते तीन एक चार चार, अंतर जीरो आ रहा है, मतलब ये ग्यारह का गुणज है, बाकी कोई ग्यारह का भी गुणज नहीं है। तो इन सब तरीका से जब आप क्वेश्चन सॉल्व करने लग गए तो आप कम समय में क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिएगा। अब इसको अगर बनाते भी तो आप क्या करते, पाई का मान रखते बाईस बट्टा सात, आर के स्थान पे आपका तेरह है तो तेरह रखना था, एल के स्थान पर पैंतीस है तो पैंतीस रखते, पाँच सात से काट लेते, यहाँ पांच बार में कटता, बाईस को पाँच से गुना कीजिएगा तो एक सौ दस होता, और फिर तेरह से गुना करना था, कितना आपका आंसर आ जाता, चौदह सौ तीस सेंटीमीटर स्क्वायर। कहाँ था चौदह सौ तीस? ऑप्शन नंबर डी में। तो इस प्रकार से आपको प्रश्न एग्जाम हॉल में करने होते हैं। ऐसे भी आपको सोचना होता है कि ऑप्शन से कैसे क्वेश्चन को बना दे। अब यही क्वेश्चन है, संख्या उन्नीस, बाईस, चौदह और बत्तीस में क्या जोड़ा जाना चाहिए ताकि इस प्रकार प्राप्त संख्याएं समानुपाती हो। एक तो ये तरीका कि आप ऑप्शन से चेक कीजिए, तो ऑप्शन से कैसे चेक करेंगे, कहिएगा नौ में एक्स जोड़े और फिर किसमें, तो आपका बाईस में एक्स जोड़े हैं और किसमें, तो चौदह में, तो चौदह प्लस एक्स लिखिएगा और ये सब समानुपाती हो जाता है, मतलब बराबर हो जाता है। फिर किसमें, बत्तीस में। तो सभी में जब एक्स जोड़े ना तो ये समानुपाती हो गया। समानुपात मतलब क्या होता है, बराबर, और अनुपात मतलब बट्टा। जब भी कहे अनुपात तो बट्टा समझिए और कहे समानुपात तो बराबर समझना है। एक तो तरीका कि आप ऑप्शन से कोई वैसा मान रखिए जो दोनों को बराबर कर दे, और ऑप्शन वाला तरीका कब काम नहीं आएगा, जब आपसे x ना पूछ के कहेगा सात एक्स प्लस चौदह बताइए। इस टाइप का प्रश्न एक पीछे भी आया था और वहां आपको बताया गया था कि कैसे सॉल्व करना है। वैसे बहुत बच्चे क्या करेंगे, क्रॉस गुना करेंगे, बड़ा बड़ा इक्वेशन बनाएंगे, फिर वो x का मान निकालेंगे। आपको वैसे नहीं करना था, तो आपको करना कैसे था, आप सबसे पहले देखिए इस साइड ऊपर में क्या था, तो कहिएगा ऊपर में ना नौ प्लस एक्स है, तो नौ प्लस एक्स लिख लीजिए। और उस साइड देखिए तो अंतर कितना है, बत्तीस और चौदह में, तो कहिएगा बत्तीस और चौदह में अठारह का अंतर है, तो इस साइड अठारह से गुना कर दीजिए। अब उस साइड ऊपर में क्या है, तो कहिएगा उस साइड ऊपर में चौदह प्लस एक्स है और इस साइड अंतर कितना है, तो कहिएगा इस साइड अंतर तेरह है, तो तेरह से गुना कर दीजिए। यानी ऊपर में जिस साइड जो लिखा है वो लिख लीजिए, उस साइड के अंतर से इस साइड गुना, इस साइड के अंतर से उस साइड गुना, और सॉल्व करके आप आसानी से x का मान निकाल लीजिएगा। नौ को अठारह से गुना कीजिएगा तो एक सौ बासठ और प्लस में अठारह एक्स और बराबर क्या लिखिएगा, चौदह को जब तेरह से गुना कीजिएगा तो आपका कितना हो जाएगा, तो कहिएगा एक सौ बेरासी और प्लस में तेरह एक्स। अब अंतर लीजिएगा अठारह एक्स और तेरह एक्स का, तो आप कहिएगा पांच एक्स, पांच एक्स बराबर आपका कितना हो जाएगा, 20 हो जाएगा। एक सौ बेरासी में से एक सौ बासठ को घटाइएगा, पांच एक्स का मान 20 है तो x का मान कितना होगा, 4 होगा। कहाँ था 4? आपके ऑप्शन नंबर डी में क्या था, x का मान 4 था। अब अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन है आपका पी क्यू आर एक कार्य को क्रमशः 20 दिन, 30 दिन और 60 दिनों में पूरा कर सकते हैं। यदि क्यू और आर प्रत्येक तीसरे दिन पी की सहायता करते हैं तो कार्य को पूरा करने में दिनों लगेंगे, यानी कितना दिन उस कार्य को पूरा करने में लगेगा। अलग अलग हुए लोग काम को कैसे करते हैं, तो कहिएगा अलग अलग पी उस काम को 20 दिन और क्यू उस काम को 30 दिन और आर उस काम को 60 दिन में कर देते हैं। इनके लिए 20 डे लिखिए, डी लिखेंगे तो दिन समझना है, और यहाँ 30 दिन में ये कर सकते हैं और ये आपका 60 दिन में कर सकते हैं। यहाँ से आप टोटल काम निकाल लीजिएगा कि टोटल काम कितना होगा। तो टोटल काम के लिए इन सब का लॉसो लेंगे, 20, 30 और 60 का लॉसो कितना आएगा, तो 60 आएगा। तो टोटल काम आपका कितना हो गया, 60 यूनिट टोटल काम हो गया। अब 60 यूनिट काम था, P को लगता है 20 दिन, तो P प्रत्येक दिन कितना काम करता होगा, तो कहिएगा 3 काम, यानी P के लिए क्षमता कितना, तो 3 क्षमता, क्षमता को हम घेर के लिख लेंगे। और 60 काम करने में Q को लगा है 30 दिन अकेला, तो Q प्रत्येक दिन कितना काम करता होगा, तो Q प्रत्येक दिन 2 काम करता होगा। और R को लगता है 60 काम करने में 60 दिन, तो R प्रत्येक दिन एक काम करता होगा। फिर क्वेश्चन में वो कहा गया यदि Q और R, Q और R प्रत्येक तीसरे दिन P की सहायता करते हैं, इसका क्या मतलब है कि P पहला दिन अकेले काम करता है, P दूसरा दिन भी अकेले काम करता है और तीसरे दिन P के साथ साथ Q और R काम करने आते हैं। तो 3 दिन में कितना काम हुआ ये आप निकालिए। तो आप कहिएगा 2 दिन तो P काम किया ना, तो P एक दिन में कितना काम करेगा, P आपका एक दिन में कितना काम करेगा, तो कहिएगा P एक दिन में जो काम करते हैं वो 3 है, यहाँ P लिखना है, R नहीं, R यहाँ है। तो P एक दिन में कितना काम कर रहे हैं, तो आप क्या कहिएगा, P एक दिन में 3 काम, तो P लिख के P 3 काम। तो 2 दिन P से काम कराइएगा तो P 2 दिन में कितना काम करेगा, 6 काम कर देगा। और तीसरा दिन सभी लोग आ जाएंगे, तो सभी लोग आएंगे तो 3 2 5 1 6, तीसरा दिन में भी 6 काम होगा। और 2 दिन में P भी 6 काम कर दिया था, तो टोटल 3 दिन में कितना काम हो जाएगा, तो आप कहिएगा टोटल 3 दिन में उस प्रकार 12 को काम हो जाएगा। 3 डे में कितना काम, 12 काम हो जाएगा। 3 डे में 12 काम, और आपको कितना काम करवाना है, तो 60 काम करवाना है। दोनों साइड आप 5 से गुना कर दीजिएगा तो 15 डे में क्या आ जाएगा, 15 डे में कितना काम, 60 काम। यानी इस काम को समाप्त करने में कितना दिन लगेगा, 15 दिन। कहाँ था 15 दिन, आपके ऑप्शन नंबर डी में क्या था, 15 दिन।
अब अगला क्वेश्चन देखिएगा ना, अगला क्वेश्चन है 21 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक ठोस धातु के गोले को पिघलाया जाता है और छोटे लंबवृत्तीय शंकु में ढाला जाता है। प्रत्येक की त्रिज्या 7 सेंटीमीटर और ऊंचाई 3 सेंटीमीटर है। ऐसे कितने शंकु की संख्या ज्ञात कीजिए। यानी गोला को पिघलाया गया और शंकु बनाया गया। तो इस प्रकार के प्रश्न में आपको कहा गया था ना, जब भी किसी आकृति को पिघलाकर कोई दूसरी आकृति का रूप दिया जाए तो दोनों का आयतन हम इक्वल करते हैं। यहाँ गोला को पिघला के शंकु बनाया गया, तो कुल गोला का आयतन कितना शंकु बनाए उसके आयतन के बराबर होगा। तो आप गोला का आयतन क्या लिखिएगा, कहिएगा गोला का आयतन four by three pi r cube होता है। तो आर के स्थान पे क्या दे रखा है, 21 सेंटीमीटर, तो 21 गुने 21 लिख लेंगे। कितना बार, 3 बार, क्योंकि फॉर्मूला में क्या आता है four by three pi r cube, और ये किसके बराबर होगा, तो शंकु का आयतन, तो एक बट्टा थ्री पाई आर स्क्वायर. तो शंकु के लिए त्रिज्या 7 सेंटीमीटर है, तो 7 गुने 7 लिखेंगे, और ऊंचाई कितना है, तो ऊंचाई 3 है। अब थोड़ा सा काटा कुटी सबको कर लेंगे और काट के आंसर निकाल लेंगे। और कितना शंकु बनेगा, तो मानते हैं कि एन शंकु बनेगा। अब सबको काटिएगा, 3 से 3 यहाँ आपका कट जाएगा, उसके बाद पाई से पाई आपका कट जाएगा। अब पाई का मान इसलिए नहीं रखे थे क्योंकि पाई से पाई काट लेंगे। अब आगे और काटिएगा, यहाँ 7 से काट लीजिएगा, 7 से कितना बार में, कहिएगा 3 बार में। फिर यहाँ 3 से काट लीजिएगा, 3 कट जाएगा। अब क्या क्या बचा रहा, एक और 7 बचा है। फिर 7 से काटिएगा 3 बार में। अब क्या क्या बचा, तो कहिएगा आगे बचा हुआ है 4 गुने 3 गुने और एक यहाँ 21 बच रहा गया, और उस साइड क्या है, एन है। एन क्या माने थे कि कितना शंकु बना सकते हैं। इस सबको गुना कर लीजिएगा 12 को 21 से, तो आपका क्या आ जाएगा, दो सौ बावन। कहाँ था दो सौ बावन, आपके ऑप्शन नंबर ए में क्या था, दो सौ बावन। केवल सलूशन एक ही लाइन के हैं, आप यदि कॉन्सेप्ट जानते तो सलूशन एक लाइन का है, काट के आंसर कर देना है। क्या करते हैं, जब भी आकृति को पिघलाए तो आप आयतन बराबर कर दीजिए। अब अगला प्रश्न देखिएगा ना, अगला प्रश्न है रमेश और नरेश एक दूसरे की ओर क्रमशः 26 किलोमीटर प्रति घंटा और 18 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से दौड़ना शुरू करते हैं। एक घंटा और 45 मिनट, एक घंटा 45 मिनट के बाद मिलते हैं।
दौड़ शुरू करते समय वो एक दूसरे से कितनी दूरी पर थे, यह आपको मीटर में बताना है कि वो लोग कितने दूरी पर थे। दोनों आदमी दौड़ शुरू करते हैं और शुरू करने के बाद ना वो लोग एक घंटा 45 मिनट बाद मिलते हैं। तो टोटल समय को घंटा में आप बदल लीजिए। तो कहिएगा टोटल समय हम घंटा में निकालेंगे ना, तो एक घंटा तो सीधा सीधी है, उसके बाद 45 मिनट है तो 45 बट्टा साठ कर देंगे तो क्या आ जाएगा, तीन बट्टा चार घंटा, यानी 45 मिनट तीन बट्टा चार घंटा होता है। और टोटल समय को आप सॉल्व कर लीजिएगा तो सात बट्टा चार घंटा लगता है। और एक व्यक्ति उधर आते हैं, एक व्यक्ति इधर से आ रहे हैं। प्रश्न में कहा गया है एक दूसरे की ओर, एक 26 से एक 18 से, तो दूरी बराबर क्या फॉर्मूला पढ़े हैं, चाल गुने समय। यानी वो लोग कितना दूरी से तय रहे, तय कर रहे थे, वो दूरी निकालने के लिए चाल गुने समय। और चाल के स्थान पर हम सापेक्ष चाल लेंगे क्योंकि दोनों व्यक्ति चल रहे हैं और एक इस साइड में एक इस साइड में, मतलब दोनों विपरीत दिशा में हैं, तो उनका सापेक्ष चाल उनके चालों का योगफल होगा। तो दूरी कैसे निकालते, कहते दूरी बराबर चाल गुने समय। चाल के स्थान पर सापेक्ष चाल लेते तो दोनों का चाल जोड़ते, 26 और 18 44, और समय के स्थान पर सात बट्टा चार लिखते। इसको काट लेते, ग्यारह आता है, ग्यारह सते सतहत्तर किलोमीटर, यानी उसके बीच की दूरी क्या है, 77 किलोमीटर है। आपसे पूछा गया मीटर में दूरी बताइए, तो मीटर में बदलने के लिए हजार से गुना कर देंगे, आपका आंसर क्या आ जाता, सतहत्तर हजार। कहाँ था सतहत्तर हजार, तो ऑप्शन नंबर ए में। यहां भी कोई लंबा सोल्यूशन तो नहीं था, केवल आपको कॉन्सेप्ट मालूम होना चाहिए था रिलेटिव वेलोसिटी का। जब दो व्यक्ति विपरीत दिशा में जाए तो उनका सापेक्ष चाल चालों का योगफल होता है, और फॉर्मूला वही है, दूरी बराबर चाल गुने समय। समय कितना लगा था, एक घंटा पैंतालीस मिनट, पूरा समय को घंटा में बदल लेना है। अब अगला क्वेश्चन देखिएगा ना, अगला क्वेश्चन है, ये बेहतरीन प्रश्न है और इस प्रकार का प्रश्न जब भी आता है तो लोग बेसिक से करते हैं या तो फिर छोड़ते हैं, और हम लोग इस प्रश्न को रेशियो मेथड से कैसे करेंगे वो आप सीखिएगा। प्रश्न में यह कहा गया है, एक विक्रेता अपने अंगूर को लागत मूल्य पर बेचने का दावा करता है, लेकिन गलत वजन का प्रयोग करके फिर भी वह ग्यारह पूर्णांक एक बट्टा नौ प्रतिशत का लाभ प्राप्त करता है। वह एक केजी के स्थान पर कितने वजन का प्रयोग करता है? पहले वो कहता है कि हम दावा करते हैं कि लागत मूल्य पर हम सामान को बेच रहे हैं, फिर भी उसको लाभ हुआ। तो ऐसा कभी होगा कि सामान लागत मूल्य पर बेचेंगे हमको लाभ होगा? नहीं हो सकता है। जब तक हम कोई हेराफेरी नहीं करेंगे तब तक लाभ नहीं होगा। ये हेराफेरी क्या करता है कि कम वजन तौल के ग्यारह पूर्णांक एक बट्टा नौ प्रतिशत लाभ कमाता है। कम दिया होगा तो इसको लाभ हुआ होगा। तो आपको बताया गया था कि लाभ जब भी हो तो देना ज्यादा था, दिया कम होगा, देना ज्यादा था दिया कम होगा। और इसको कितना लाभ हुआ, तो आप कहिएगा ग्यारह पूर्णांक एक बट्टा नौ प्रतिशत लाभ हुआ। अब इसको भिन्न में बदलिएगा ना तो ग्यारह पूर्णांक एक बट्टा नौ कितना होता है, आप कहिएगा एक बट्टा नौ। लाभ है तो जोड़ के लिखिएगा, दस से नौ का रेशियो बनेगा। अब कहिएगा ग्यारह पूर्णांक एक बट्टा नौ को आप एक बट्टा नौ कैसे लिखे, तो वो आप समझिएगा, यहाँ पूर्णांक तोड़िएगा तो ग्यारह नौ में निन्यानवे एक सौ, आप सौ बट्टा नौ लिखिएगा और प्रतिशत है ना, इस प्रतिशत को हटाइएगा तो नीचे में आपका क्या आ जाएगा, दो जीरो आ जाएगा। दो जीरो से गुना कर दीजिएगा, सौ से सौ कट के क्या आता है, एक बट्टा नौ आता है। हालांकि जब आप प्रतिशत का क्लास कर लीजिएगा तो ये चीज आपको करना नहीं पड़ेगा, वहां आपको हमेशा याद हो जाएगा कि ग्यारह पूर्णांक एक बट्टा नौ कितना प्रतिशत, एक बट्टा नौ होता है। प्रतिशत में देगा ग्यारह पूर्णांक एक बट्टा नौ और भिन्न में होगा एक बट्टा नौ, वहां आपको बदलना नहीं पड़ेगा। और जब प्रतिशत क्लास कीजिएगा तो ये चीज आप सीख जाइएगा। अब क्या रेशियो बन गया, कहिएगा दस से नौ, यानी देना ज्यादा था दिया कम है, इसीलिए उसको लाभ हुआ। देना कितना था तो ज्यादा वाला दस है, देना दस यूनिट था, लेकिन रियल में कितना देना था, एक केजी देना था या हजार ग्राम देना था। एक केजी को हजार ग्राम लिख सकते हैं, और वो दिया कितना, नौ दिया। दस का मान कितना है, हजार है, ये कितना गुना हुआ है, तो आप कहिएगा सौ गुना हुआ है। तो नौ भी क्या हो जाएगा, सौ गुना होगा, तो नौ को सौ से गुना कर लीजिएगा, वो कितना दिया, नौ सौ ग्राम दिया। देना हजार ग्राम था, दिया नौ सौ ग्राम, जिस कारण से उसको ग्यारह पूर्णांक एक बट्टा नौ प्रतिशत का क्या हो गया, लाभ हो गया। कहाँ था नौ सौ, आपके ऑप्शन नंबर ए में क्या है, नौ सौ ग्राम। अब अगला क्वेश्चन देखिएगा ना, तीस, छत्तीस और चालीस के लघुत्तम समावर्तक को दस से विभाजित किया जाता है, परिणाम x का वर्ग है, x का मान बताइए। सबसे पहले इसका लॉसो निकालता है और इसके लॉसो को दस से भाग दिया ना, तो जो भी आया वो x का वर्ग था। तो आप इसका लॉसो निकालिए तो कितना होगा, आप कहिएगा तीस है, छत्तीस है और चालीस है, इसका लॉसो तीन सौ साठ हो जाएगा। और इस तीन सौ साठ को जब वो दस से भाग देता है ना, तो जो भी आया वो x का क्या है, वर्ग आया। अब जीरो से जीरो काट लीजिएगा तो छत्तीस बराबर आपका क्या हो जाएगा, x का वर्ग हो जाएगा। अब x के स्थान पर क्या रखे कि स्क्वायर करने पर छत्तीस आए, तो कहिएगा x का मान कितना होगा, छह होगा।
अब अगला क्वेश्चन देखिएगा, अपना क्वेश्चन नंबर आठ है। ये एवरेज का प्रश्न है और बहुत बेहतरीन प्रश्न है। यह प्रश्न जब भी आता है तो गुना भाग बहुत ज्यादा करवाता है, यदि आप इस क्वेश्चन को बेसिक से करते हैं तब। और बेसिक से कैसे करना है थोड़ा आपको वो भी बताएंगे, और एग्जाम हॉल में इसको कैसे करें, कैसे इस क्वेश्चन में डेविएशन मेथड लगाए वो आपको बताएंगे। तो पहले आपको ये बताते हैं कि एग्जाम हॉल में इस क्वेश्चन को कैसे करना था। तो क्वेश्चन ये कहा गया है उनतीस प्रेक्षणों का औसत चालीस है, यदि पहले पंद्रह प्रेक्षणों का औसत अड़तीस है और अंतिम पंद्रह प्रेक्षणों का औसत पैंतालीस है तो पंद्रहवां प्रेक्षण क्या होगा। इसमें उनतीस दे दिया, शुरू से पंद्रह का औसत मालूम है, अंतिम से पंद्रह का मालूम है, बीच वाला आपसे पूछेगा तो बीच वाला कैसे निकालेंगे, यानी बीच वाला बोले तो पंद्रहवां का मान हमको निकालना है। अच्छा, टोटल का औसत कितना था उनतीस का, तो चालीस। औसत मतलब क्या होता है, सभी लगभग चालीस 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 होंगे, तो पंद्रहवां भी चालीस तो होगा ही होगा, तो हम पंद्रहवां को चालीस तो बोलेंगे ही बोलेंगे कि औसत चालीस है तो सभी चालीस के आसपास होंगे, यानी चालीस तो होगा ही होगा। उसके बाद पहले पंद्रह का औसत अड़तीस है, तो औसत कितना से घट गया, कहिएगा औसत पहले चालीस था और शुरुआत का पंद्रह लिए तो औसत दो से घट गया। कितना संख्या का दो से घटा, तो पंद्रह संख्या का, तो टोटल कितना घट जाएगा, पंद्रह दूना तीस, दो घटा है और तो तीस घट जाएगा, तो तीस माइनस में लिख लेंगे। और फिर अंतिम पंद्रह का औसत पैंतालीस हो गया, पहले औसत कितना है चालीस है, आज पैंतालीस हो गया, कितना से बढ़ा, पांच से बढ़ा, कितना संख्या का, तो अंतिम पंद्रह संख्या का, तो टोटल आपका कितना बढ़ जाएगा, पंद्रह पचे पचहत्तर बढ़ जाएगा। अब इसको सॉल्व कर लीजिएगा तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, पचासी आ जाएगा। यदि आप डेविएशन का कॉन्सेप्ट जानते तो आपको पेन पेपर भी पर नहीं करना पड़ता, आप माइंड से इसको सॉल्व कर लेते बिना पेन के प्रयोग से, अगर इस डेविएशन वाले कॉन्सेप्ट को आप जानते थे। जितना घटा, जितना संख्या पर घटा हो उसको माइनस कीजिए, जितना बढ़ा, जितना संख्या पर बढ़ा उसको गुना करके प्लस कीजिए। बढ़ेगा तो प्लस करना है, घटेगा तो माइनस करना है। और तुलना किससे करना है, तो टोटल उनतीस का चालीस था, तो चालीस से जब बढ़ेगा तो प्लस, चालीस से घटेगा तो माइनस, और डेविएशन का कॉन्सेप्ट लगा के कम समय में हम क्वेश्चन कर लेंगे। कहाँ था पचासी, तो ऑप्शन नंबर सी में। अब इसी क्वेश्चन को आप बेसिक से करते हैं ना तो कैसे करते वो आप जानिए। शुरू से आपका उनतीस का औसत दे दिया तो उनतीस का आप योग निकाल लीजिएगा। कैसे, उनतीस को चालीस से गुना करके, एक से लेके उनतीस तक का योग आ जाएगा। और पहले पंद्रह का भी योग निकाल लीजिएगा, वो कैसे, तो कहा पहले पंद्रह का औसत अड़तीस है, अड़तीस को पंद्रह से गुना करके, और अंतिम पंद्रह का योग निकालिएगा कैसे, तो पंद्रह को पैंतालीस से गुना करके, शुरू का पंद्रह और अंतिम का पंद्रह को आप जोड़ लीजिएगा तो पंद्रह वाला दो बार आ गया, और एक से लेकर उनतीस तक का जो योग आया है उसको घटा लीजिएगा तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, पचासी आ जाएगा। लेकिन वैसे आपको एग्जाम हॉल में नहीं करना है, एग्जाम हॉल में आपको डेविएशन मेथड से ही इस प्रश्न को सॉल्व करना है। अब अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन कहा गया, एक चोर 12 मीटर प्रति सेकंड की चाल से दौड़ना शुरू करता है। 10 सेकंड दौड़ने के बाद वह पुलिसकर्मी उसी दिशा में साढ़े चौदह मीटर प्रति सेकंड की चाल से चोर को पकड़ने के लिए दौड़ना शुरू करता है। पुलिसकर्मी द्वारा चोर को पकड़ने में कितना समय लगेगा? यानी चोर 12 मीटर प्रति सेकंड से 10 सेकंड तक दौड़ गया, तो 10 सेकंड में वो कितना दूरी तय किया, तो उसका चाल था 12 मीटर पर सेकंड, 10 सेकंड तक दौड़ा तो दूरी के स्थान पे क्या लिखेंगे, कहिएगा 120 मीटर दूरी वो तय तय कर लिया। अब 120 मीटर के दूरी पर हम चोर को देख रहे हैं कि चोर हमसे आगे है, हम यहां से साढ़े चौदह के चाल से भागना शुरू किए और चोर भी 12 मीटर पर सेकंड के चाल से भाग रहा है, वो भी भाग रहा है, हम भी भाग रहे हैं, दोनों आदमी सेम दिशा में भाग रहे हैं। तो चाल के स्थान पर फिर सापेक्ष चाल, और अभी सेम दिशा में है तो सापेक्ष चाल उनके चालों का अंतर होगा, चालों का अंतर कीजिएगा साढ़े चौदह और बारह में तो आपका कितना आ जाएगा, अढ़ाई आ जाएगा, और गुने समय। फार्मूला फिर वही है, दूरी बराबर चाल गुने समय। उनके बीच का दूरी 120 था तो 120 लिए, चाल के स्थान पर सापेक्ष चाल और गुने समय। अब अढ़ाई को आप लिख सकते हैं ना पांच बट्टा दो, और पांच से काटिएगा तो 24 बाद में, और नीचे दो है गुना हो जाएगा। टी का मान आप कितना निकालिएगा, 48 सेकेंड। कहाँ है 48 सेकेंड, आपके ऑप्शन नंबर बी में। सलूशन एक ही लाइन का होता है, एक से दो लाइन का ही सलूशन होता है इस टाइप के प्रश्न के लिए, लेकिन कॉन्सेप्ट पर आप पकड़ रखिएगा तब आपके लिए कॉन्सेप्ट आपका हथियार है। यदि आप अपने हथियार को मजबूत रखते हैं तो कैसा भी प्रश्न आए आप एग्जाम हॉल में उस प्रश्न को कम समय में कर लीजिएगा, लेकिन कॉन्सेप्ट पर आपको पकड़ रखना होगा। और कॉन्सेप्ट कब आपको ध्यान में रहते हैं, जब आप सेटों का प्रैक्टिस कीजिएगा तब। फाउंडेशन के दौरान तो आगे लोग पढ़ता है, पीछे भूलता है, और सभी चैप्टर के प्रश्न जब सेट में आते हैं वहां जब आदमी प्रश्न करने लगता है तो वो सभी प्रकार के कॉन्सेप्ट से रूबरू हो जाते हैं, तो उनके ध्यान में सब कॉन्सेप्ट आ जाता है, फिर एग्जाम हॉल में वो आसानी से प्रश्न बना लेते हैं।
अब अगला क्वेश्चन देखिएगा ना, क्वेश्चन नंबर 10 है, यदि एक प्राकृतिक संख्या को 5, 6 और 7 से विभाजित करने पर प्रत्येक स्थिति में शेष कितना बचता है, 4 बचता है, तो तीन अंकों की सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या क्या होगी। अब 5 से भी भाग देना है, 6 से भी देना है, 7 से भी देके हर एक स्थिति में चार शेष बचता है। तो 5 आसान है मेरे लिए, हम 5 को चेक करेंगे, इसमें 5 से भाग देंगे तो शेष 1 बच रहा है, 215 कट जाएगा। इसमें 5 से भाग देंगे तो शेष आपका 4 बच रहा है, इसमें 5 से भाग देंगे तो शेष 3 बच जाएगा, इसमें 5 से भाग देंगे शेष 2 बचेगा। किस ऑप्शन में 5 से भाग देने पर शेष 4 बचा, तो ऑप्शन नंबर बी में आप इसमें आप 6 से भी भाग दे के देख लीजिए या फिर 7 से भी भाग दे के देख लीजिए, कितना शेष बचेगा, 4 ही शेष बचेगा। तो किसी एक को पकड़कर ऑप्शन से इस प्रश्न को बना लेंगे। और हम 5 को ही इसलिए पकड़े क्योंकि 5 से भाग देना मेरे लिए आसान है, या तो इकाई अंक 5 होगा तो पूरा कटता है, या फिर इकाई अंक के 0 हो फिर 5 से पूरा कटता है। इस जगह इकाई अंक 4 था, हम समझ गए 210 तक पूरा कट गया होगा, 4 शेष बचा होगा। अब अगला क्वेश्चन को देखिएगा। अगला क्वेश्चन है ए बराबर दो बट्टा तीन बी है, बी बराबर तीन बट्टा पांच सी है, तो ए बी सी का मान क्या होगा। अब यहां से ए बट्टा बी निकालिए, तो ए बट्टा बी निकालिएगा तो आप कहिएगा ए बट्टा बी दो बट्टा तीन होगा। फिर यहां क्या दिया था कि बी बराबर तीन बट्टा पांच सी है, तो बी बट्टा सी निकालिए, सी उस साइड था इस साइड लाइए तो भाग में हो जाएगा, और बराबर में क्या बचेगा, तीन बट्टा पांच बचेगा। अब ए बी भी निकाल लिए और बी सी का अनुपात निकाल लिए। और जब भी इस प्रकार का प्रश्न आए तो आप देखिए दोनों जगह कौन कौन है, कौन कौन है जो कॉमन है, यहाँ भी अपना स्थान बना लेता है, वहां भी अपना स्थान बना लेता है, यानी कि इधर उधर करता है, इधर उधर के चक्कर में है, यहाँ भी वहां भी। तो बी यहाँ भी है, बी वहां भी है, बी यहाँ भी तीन है, बी यहाँ भी तीन है, यानी बी इस बार दोनों जगह बराबर रूप लेके बैठा है। अब बी बराबर रूप लेके नहीं बैठा रहता तो बी को हम मार पीट के बराबर कर लेते, यानी किसी से गुना भाग करके बराबर कर लेते। अभी बराबर है तो बी तीन होगा, पक्का पता चल गया। अब ए दो है, बी तीन है, सी पांच है, तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, दो तीन पांच। क्या आएगा, ए बी सी का अनुपात आ जाएगा। अब अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 12 है। ये भी प्रश्न देख के बनाने वाला है, यदि आप कॉन्सेप्ट इसका जानते तब देखेंगे प्रश्न को, कहेंगे साढ़े सतासी परसेंट इसका आंसर होगा।
अब कैसे, तो कहा गया शराब पानी का एक घोल क्रमशः सात अनुपात एक के अनुपात में बना है, यानी सात यूनिट शराब है तो एक यूनिट पानी है। इस घोल में शराब की प्रतिशत सांद्रता ज्ञात कीजिए, यानी शराब कितना प्रतिशत है इस घोल में, तो टोटल घोल कितना है, तो आठ यूनिट का है। कैसे, तो सात यूनिट शराब है, यानी सात अनुपात में शराब है, एक पानी है, दोनों को मिला दिए हैं तो टोटल आठ है। उसमें शराब कितना है, तो आप कहिएगा सात शराब है, टोटल कितना में, आठ में, प्रतिशत में लाना हो तो सौ से गुना, और सात बट्टा आठ जो है ना कितना होता है, तो साढ़े सतासी परसेंट होता है। अब कहिएगा कैसे हम जानेंगे कि साढ़े सतासी होता है, तो जब आप प्रतिशत का क्लास कीजिएगा तो आपको वहां अच्छे से बता दिया जाएगा कि भिन्न को हम प्रतिशत में कैसे बदलते हैं। वैसे भी आप देखिएगा ना तो एक बट्टा आठ जो होता है ना वो साढ़े बारह प्रतिशत होता है, और सात गुना है तो साढ़े बारह को आप सात से गुना कीजिएगा तो आपका कितना आंसर आएगा, साढ़े सतासी। यदि वो भी अभी आप नहीं कर पाते हैं तो प्रतिशत क्लास करने के बाद आप वो चीज कर लीजिएगा, और आपके एग्जाम से पहले प्रतिशत का क्लास एक आपके लिए लाया जाएगा। आप लोग केवल इस चैनल पे बने रहिए, आपके एग्जाम के लिए जो भी चीजें जरूरी हो वो आपके लिए किया जाएगा। वैसे तब तक के लिए आप सात सौ में आठ से भाग देके आंसर कर लीजिए, साढ़े सतासी परसेंट आपका आंसर आ जाएगा। अब अगला क्वेश्चन देखिएगा ना, अगला क्वेश्चन है दो धावक क्रमशः 18 किलोमीटर प्रति घंटा और 20 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से समान दूरी तय करते हैं। यदि पहले धावक को दूसरे धावक की तुलना में 15 मिनट अधिक समय लगता है तो उसके द्वारा तय की गई दूरी निकालें। अच्छा, 15 मिनट को आप घंटा में बदलिएगा तो कितना घंटा हो जाएगा, आप कहेगा एक बट्टा चार घंटा होगा। क्यों? क्योंकि आपका चाल किलोमीटर प्रति घंटा में था तो समय को भी हम घंटा में बदल लिए। 15 मिनट था, 60 से भाग देंगे, पंद्रह बट्टा साठ, एक बट्टा चार घंटा आ जाएगा। अब दूरी निकालने के लिए डायरेक्ट कॉन्सेप्ट क्या है जिसको हम एग्जाम में प्रयोग करें, तो दूरी निकालने के लिए वो आपका कॉन्सेप्ट है जिसको आप एग्जाम में प्रयोग कीजिएगा, चालों का गुणनफल। तो चाल कितना कितना है, आप कहिएगा 20 गुने 18, चालों का गुणनफल बट्टा में चालों का अंतर, तो 20 माइनस अठारह तो 2 हो जाएगा, गुने समय का अंतर, समय कितना अधिक लगा है तो घंटा में एक बट्टा चार। अब काटा कुटी आप कर लीजिएगा, दो से इसको काटिएगा तो 10 होगा, 10 को 18 से गुना कीजिएगा 180, और 180 में 4 से भाग दे लीजिएगा 45 आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। यानी दूरी क्या था, 45 किलोमीटर प्रति घंटा। और ये फॉर्मूला कहाँ से आया, किस बेसिक से आया, वो भी अभी आपको बता देंगे। पहले फॉर्मूला आप ध्यान रख लीजिए कि चालों का गुणनफल, चालों का गुणनफल 20 गुने 18, चालों का अंतर तो 20 माइनस अठारह, और गुना में क्या करना है, समय का अंतर। और अंतर जब भी कहते हैं ना तो बड़ा में से छोटा घटाना है। आपके मन में सवाल आया होगा कि चालों का अंतर किए तो 18 में से ना 20 घटाते, नहीं, चालों का अंतर हमेशा बड़ा में से छोटा घटा के बताते हैं। आप एक एग्जाम्पल से समझिए इस चीज को। हम पूछेंगे आप अभी 7 साल के हैं और आपके बड़ा भाई 10 साल का है, तो हम पूछेंगे दोनों के एज में क्या अंतर है, तो आप कहिएगा 3 वर्ष का अंतर है। तो आप माइनस में नहीं ना बोले, अंतर मतलब क्या किए, बड़ा में से छोटा घटा के बोले। तो आप ये चीज ध्यान रखिएगा, अंतर मतलब बड़ा में से छोटा होता है। और ये कॉन्सेप्ट कहाँ से आता है वो भी आपको बताते हैं। तो वो आपको बताने के लिए इसको मिटा देते हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और वो चीज़ हम आपको बताते हैं कि कहाँ से ये कॉन्सेप्ट आया था। कॉन्सेप्ट केवल आप ध्यान रखिएगा, चालों का गुणनफल बट्टा में चालों का अंतर और गुना में समय का अंतर। मानते हैं कि वो दूरी जो होगा ना x होगा, हम मान लिए दूरी क्या है, x होगा, तो लिखते हैं x दूरी था और किस चाल से गया था, तो 18 किलोमीटर प्रति घंटा से, तो इसको थोड़ा ज्यादा लगेगा, इसका चाल कम है। और इसी दूरी को एक व्यक्ति 20 किलोमीटर प्रति घंटा से गया, तो इसके समय और इसके समय में अंतर क्या आया, 15 मिनट या घंटा में बोलिएगा तो एक बट्टा चार। अब इसको आप सॉल्व कीजिएगा, 20 से यहाँ गुना कीजिए, 18 से वहां गुना कीजिएगा, तो ऊपर में आपका क्या बचेगा, दो एक्स हो जाएगा। बीस एक्स और माइनस में अठारह एक्स, तो दो एक्स, और नीचे में क्या करना है, 18 गुना 20 करना है। उस साइड आपका क्या रहेगा, एक बट्टा चार रहेगा। अब यहां से x निकालिएगा, यानी दूरी का मान निकालिएगा ना, तो आपका क्या आ जाएगा, आप कहिएगा 18 गुना 20 और बट्टा में क्या आएगा, तो बट्टा में 2 आ जाएगा और गुना में फिर क्या रहेगा, एक बट्टा चार रहेगा। वैसे भी आप देखिए चार दूना आठ, तो आठ भाग में रहना चाहिए, यानी आठ नीचे है। तो ये जो रिजल्ट आया, यही रिजल्ट तो आपको शॉर्ट फॉर्म में हम बता दिए थे, चालों का गुणनफल बट्टा में चालों का अंतर गुना में समय का अंतर। अब कहां से लाए ये भी बता दिए, इसको जो समय लगा और इसको जो समय लगा उसी का अंतर किए तो कितना अंतर था, 15 मिनट, यानी एक बट्टा चार घंटा। आंसर क्या आ जाता, आप कहते आंसर तो 45 ही आता।
अब अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर चौदह है। ये भी बहुत इजी प्रश्न है यदि आप रेशियो मेथड को अच्छे से समझे हैं तब। इस प्रश्न को बनाएंगे। कहा गया दस हजार की राशि वार्षिक रूप से चक्रवृद्धि की जाने वाली एक निश्चित ब्याज दर पर दो वर्षों में बारह हजार एक सौ हो जाती है, चार वर्ष बाद वह राशि कितनी हो जाएगी। तो हम प्रिंसिपल से यहाँ क्या करेंगे, अमाउंट का रेशियो निकालेंगे। कितना वर्ष का है तो बोलिएगा प्रिंसिपल के लिए पी और अमाउंट के लिए ए लिखते हैं। दो वर्षों में वो आपका दस हजार से बारह हजार एक सौ हो गई। तो समय के स्थान पे हम दो वर्ष लिख लेंगे और दो वर्ष में वो दस हजार से कहाँ पर पहुंच जाती है, बारह हजार एक सौ पर पहुंच जाती है। दो जीरो से दो जीरो आप काट लीजिएगा, दो जीरो यहाँ है, दो जीरो यहाँ है, यहाँ आपका बचा सौ और यहाँ बचा एक सौ इक्कीस। ये दो ईयर का था ना, तो आप एक ईयर में आइए। अब एक ईयर में आइएगा तो इसका क्या करना होगा, वर्गमूल करना होगा। तो एक सौ का वर्गमूल कितना, तो कहिएगा दस, और एक सौ इक्कीस का वर्गमूल कितना, तो कहिएगा ग्यारह। अब एक साल में आते हैं तो रेट निकलता है, या तो आप यहां से रेट फाइंड कर लीजिए, दस परसेंट है और दस परसेंट रेट हो तो चार साल के बाद कितना रुपया होगा, बेसिक से बना लीजिए, या फिर चार साल का रेशियो ले लीजिए। तो एक साल का रेशियो दस से कितना है, ग्यारह है। अब चार साल का रेशियो लेंगे तो पावर में फोर करना पड़ेगा। यहां से भी स्क्वायर करते ना तो चार साल पर पहुंच जाते, लेकिन अब दस पर आ गए, एक साल में आ गए हैं तो चार आने के लिए पावर फोर करेंगे। अब दस का पावर फोर कीजिएगा तो इसको आसानी से आप फिर लिख लीजिएगा एक पर चार गो जीरो। लेकिन अब ग्यारह का पावर फोर तो आपको मालूम नहीं होगा, ग्यारह का पावर फोर अब हम कैसे निकालेंगे, तो ग्यारह का पावर फोर को आप लिख सकते हैं ना, ग्यारह का स्क्वायर और गुना में फिर ग्यारह का स्क्वायर, और ग्यारह का स्क्वायर एक सौ इक्कीस होगा, फिर एक सौ इक्कीस होगा। अब एक सौ इक्कीस का स्क्वायर कैसे निकालेंगे, तो आप नंबर सिस्टम पढ़े होइएगा तो वहाँ आपको स्क्वायर निकालने का आसान शॉर्ट सा तरीका बताया होगा। आपको यहाँ समझाते हैं, यदि आप समझ गए तो अच्छी बात है। यहाँ ग्यारह एक सौ इक्कीस का स्क्वायर निकालना है तो ये सौ से कितना ज्यादा है, इक्कीस ज्यादा है। आप इक्कीस का स्क्वायर कीजिएगा तो चार सौ इकतालीस होगा। हम लास्ट का दो अंक लिख लेंगे, हाथ में बचा रहा चार, और ये एक सौ से इक्कीस ज्यादा है तो इस इक्कीस को एक सौ इक्कीस में जोड़ दीजिए, तो एक सौ इक्कीस में इक्कीस जोड़िएगा तो एक सौ बयालीस, और हाथ में था चार तो उसको भी जोड़ लीजिए एक सौ छियालीस। अब कैलकुलेटर में आप एक सौ इक्कीस का स्क्वायर निकालिएगा चौदह हजार छह सौ इकतालीस आ जाएगा। तो इसके स्थान पर क्या लिखेंगे, चौदह हजार छह सौ इकतालीस। अभी अनुपात में प्रिंसिपल चार साल के लिए कितना है, दस हजार, और अमाउंट कितना है, चौदह हजार छह सौ इकतालीस। और रियल में भी प्रिंसिपल दस हजार रुपया है, अनुपात में भी कितना, दस हजार और रियल में भी दस हजार, तो अमाउंट अनुपात में कितना है, कहिएगा चौदह हजार छह सौ इकतालीस, ये एक गुना हुआ तो ये भी अपने आप का रियल में कितना हो जाएगा, एक गुना होके रुपया में लिखिएगा तो चौदह हजार छह सौ इकतालीस। कहाँ है चौदह हजार छह सौ इकतालीस? ऑप्शन नंबर बी में। ऐसे आपको प्रश्न करना था, या फिर रेट निकाल के बेसिक से भी आप इस प्रश्न को कर लेते और रेशियो से करते आपको 121 का स्क्वायर याद होता तो प्रश्न देख के आप बना सकते थे कि यहाँ तो 10,000 होगा, तुलना करेंगे एक ही एक आएगा, एक से इसमें गुना करना है, तो 121 का स्क्वायर जानते तो देखते और प्रश्न को आप बना लेते, लेकिन इस प्रश्न पे आपका पकड़ रहेगा, इस मेथड पे पकड़ रहेगा तब। अब अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 15 है, एक दुकानदार निम्नलिखित तीन छूट योजनाएं प्रदान करता है, जी किन योजनाओं में अधिकतम छूट प्रतिशत है। अब वो क्या करता है, पहला में पांच प्रतिशत और बीस प्रतिशत का छूट दिया है, तो एकल छूट निकालेंगे। एकल छूट कैसे निकालते हैं, तो फर्स्ट केस में आप एकल छूट निकालिएगा ना, तो आपको क्या बताए थे, दो अलग अलग छूट हो तो दोनों को पहले जोड़ लीजिए, पांच प्लस बीस और फिर माइनस करना है पांच गुने बीस और बट्टा में सौ, तो आपको क्या निकल के आ जाएगा, एकल छूट। ये आपका कितना आ जाएगा, पच्चीस, और पच्चीस में से एक घटा लीजिएगा तो चौबीस। तो फर्स्ट केस के लिए एकल छूट चौबीस परसेंट है। और सेकेंड में कहता है छह खरीदे दो मुफ्त पाए, यानी आपने छह वस्तु खरीदिएगा तो दो आपको मुफ्त देगा, तो आपको टोटल कितना मिल गया, आठ मिला, पैसा छह का लगा, दो गो मुफ्त में मिला है, तो छूट कैसे निकालेंगे, दो गो आपको क्या मिला, मुफ्त मिला, कितना खरीदे थे, छह, और दो मुफ्त मिला, तो टोटल आपको आठ सामान लाए ना, छह तो खरीदे और दो मुफ्त मिला, तो आप लाए आठ, आठ में से दो छूट है, तो छूट का गणना टोटल पर करेंगे, टोटल कितना सामान लाए थे, तो प्रतिशत में अब लाना है, तो प्रतिशत में लाना है तो सौ से आप गुना कर लीजिएगा, एक बट्टा चार होगा और एक बट्टा चार आपका पच्चीस प्रतिशत होगा। अब थर्ड केस में आइएगा तो थर्ड केस में कितना छूट मिला, तो थर्ड केस में छह खरीदे चार मुफ्त पाए, तो चार मुफ्त में मिला और टोटल कितना लाए तो छह चार दस, फिर प्रतिशत में लाना है तो सौ से गुना करेंगे, एक जीरो से एक जीरो काट लेंगे, यानी थर्ड केस में चालीस प्रतिशत छूट है। तो सबसे ज्यादा छूट आपको कहाँ मिल रहा है, कहिएगा केस थ्री में सबसे ज्यादा छूट मिला जो चालीस परसेंट है। कहाँ था केस थ्री, तो केवल थ्री में। कहाँ है, ऑप्शन नंबर ए में।
अब अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 16 है, यदि छह पुरुष किसी काम को चार दिन में पूरा कर सकते हैं और तीन महिलाएं उसी काम को सात दिनों में पूरा कर सकती है, तो उसी काम को आठ पुरुष और तीन महिलाएं पूरा करने में लगने वाला समय ज्ञात करें। अब कुल काम निकालेंगे यहां से, तो कुल काम दो केस से, एक केस में पुरुष और एक केस में महिला। तो कुल काम हम कैसे निकालते हैं, मैन इनटू डे, यानी आदमी की संख्या को दिन से गुना कर देते हैं तो कुल काम निकलता है। अब यहाँ आके हम कुल काम निकालेंगे दोनों केस में, तो कुल काम को पहले बराबर कर लेंगे। कुल काम तो सेम ही होगा, एक बार में कौन करते हैं, छह पुरुष चार दिन में, तो हम कहेंगे छह मैन है, इनको लग गया चार दिन, और ये किसके बराबर है, ये आपका कुल काम आया। और ये कुल काम किसके बराबर होगा, जब उसी काम को तीन महिलाएं सात दिन में करती है, यानी तीन ओमेन, तीन ओमेन सात दिन में, तो ये भी कुल काम, ये भी कुल काम, दोनों आपस में बराबर होगा। अब तीन से काट लीजिएगा तो तीन दूना छः। अब यहाँ से आप मैन और ओमेन के क्षमता का अनुपात निकाल लीजिएगा, तो मैन इस साइड है, वोमेन उस साइड से यहाँ लाइएगा तो उस साइड आपका सात बचा रहेगा और नीचे क्या लिखिएगा, चार दूना आठ, यानी मैन प्रत्येक दिन सात काम करते होंगे, वोमेन प्रत्येक दिन आठ काम करते होंगे। तो टोटल काम अब कैसे निकालेंगे, तो मैन के स्थान पे सात रख दीजिए या फिर आप वोमेन के स्थान पे आठ रखिए, तो कुल काम निकल जाएगा। अब उसी कुल काम को आठ पुरुष और तीन महिलाएं करेंगे तो कितना समय लगेगा, तो हम समय कैसे निकालेंगे, तो समय के लिए कुल काम, तो कुल काम कहाँ से आएगा, तो छह मैन, तो मैन प्रत्येक दिन सात काम, और कितना दिन लिए थे काम करने में, चार दिन, तो ये आपका कुल काम होगा। और इस कुल काम को करने अब कौन आदमी आ रहे हैं, आठ पुरुष आ रहे हैं, तो एक पुरुष प्रत्येक दिन सात काम, तो आठ पुरुष आठ सते छप्पन काम, तो पुरुष छप्पन काम करेंगे। और कितना महिला आ रही है, तीन महिला आ रही है, तो एक महिला प्रत्येक दिन आठ काम, तो तीन महिला आठ तिरिक चौबीस काम, तो एक दिन में छप्पन प्लस चौबीस इतना काम होगा। अब उसको आप गुना कर लीजिएगा तो बयालीस गुने क्या लिखिएगा, चार लिखिएगा, और नीचे में आपका क्या हो जाएगा, अस्सी हो जाएगा। फिर चार से काट लीजिएगा तो यहाँ बीस हो जाएगा। फिर आप दो से काटिएगा तो इक्कीस बट्टा दस आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। कहाँ है इक्कीस बट्टा दस, आपके ऑप्शन नंबर ए में क्या था, इक्कीस बट्टा दस दिन, यानी उसी काम को आठ पुरुष और तीन महिला मिलके करेंगे तो कितना समय लगेगा, इक्कीस बट्टा दस दिन लग जाएगा।
अब अगला प्रश्न देखिएगा, निम्नलिखित में कौन सा अनुपात सबसे बड़ा है। अब चार गो भिन्न दे दिया गया, आपसे पूछा गया कौन सबसे बड़ा है। तो इसके एक कॉन्सेप्ट ये होता है कि आप इसका अंतर देखिए, तो वैसे तो बेसिक भी है, भाग दे दे के चेक कीजिए कौन सबसे बड़ा है कौन छोटा है, वैसे में आपको टाइम लग जाएगा। और कॉन्सेप्ट आपको मालूम होता तो देखिए यहाँ भी कितना का अंतर है, कहिएगा पाँच और छः में एक का अंतर है, यहाँ कितना का अंतर है, यहाँ भी एक का अंतर है, दो और एक में कितना का अंतर है तो एक का अंतर है, तीन और चार में कितना का अंतर है, एक का अंतर है। सभी जगह अंतर समान हो तो ऊपर में जो बड़ा वही सबसे बड़ा। तो आपसे बड़ा पूछा गया, ऊपर में सबसे बड़ा कौन है, कहिएगा सात है, यानी सबसे बड़ा भिन्न कौन होगा, सात बट्टा आठ। अंतर समान हो तो ऊपर में जो सबसे बड़ा वही भिन्न रियल में भी बड़ा होता है। अब अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर अठारह है, सत्ताईस अनुपात इक्यासी समानुपात में एक्स अनुपात तिरसठ है। ये प्रश्न पहले भी आपको बताए थे, अनुपात मतलब बट्टा, और सत्ताईस बट्टा इक्यासी कीजिएगा तो एक बट्टा तीन आ जाएगा कट के, तो एक बट्टा तीन और बराबर में क्या लिखिएगा, एक्स बट्टा तिरसठ, फिर तिरसठ को आप काट लीजिएगा, इक्कीस बार में गुना कर लीजिएगा तो एक्स इस साइड, इक्कीस को एक से गुना कर लीजिएगा इक्कीस, यानी एक्स का मान कितना निकल गया इक्कीस। कहाँ था इक्कीस, ऑप्शन नंबर बी में। अब अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, एक वस्तु के अंकित मूल्य पर ग्राहक को साढ़े चार प्रतिशत की छूट दी जाती है। एक लड़की ने रुपये एक सौ इक्यानवे में वस्तु खरीदी, वस्तु का अंकित मूल्य क्या होगा? इस प्रश्न को आप देख के भी कहिएगा दो सौ, दो सौ होता और साढ़े चार प्रतिशत छूट मिलता, यानी नौ रुपया छूट मिल जाता। साढ़े चार प्रतिशत का क्या मतलब है कि एक सौ में साढ़े चार रुपया छोड़ेगा, अगर दो सौ दाम होगा तो नौ रुपया छोड़ेगा, और दो सौ ही दाम होगा तभी तो नौ रुपया छोड़ के एक सौ इक्यानवे में बेचा होगा। तो क्या आंसर करते दो सौ। और इसको बनाने जाते तो वो भी इजी है, कैसे बनाते हैं, मानते कि अंकित मूल्य एक्स रुपया है, साढ़े चार प्रतिशत छूट दिए तो इसको कितना में बेचे, साढ़े पंचानवे प्रतिशत पर बेचे, प्रतिशत हटाएंगे नीचे में सौ आएगा, और कितना में रियल में बिका तो कहेगा एक सौ इक्यानवे में बिका है। और साढ़े पंचानवे का दो गुना क्या होता है एक सौ इक्यानवे, तो दो बार में आप काट लीजिएगा और इस सौ को आप दो से गुना कर लीजिएगा तो x का मान क्या आ जाएगा दो सौ। X क्या माने थे, अंकित मूल्य, तो अंकित मूल्य आपका कितना होगा दो सौ हो जाएगा।
अब अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन है 28 वस्तु का विक्रय मूल्य 16 वस्तु के क्रय मूल्य के बराबर है, लाभ या हानि प्रतिशत बताइए दशमलव के दो स्थान तक। आपको 28 वस्तु का विक्रय मूल्य है ना, तो 28 और विक्रय मूल्य बोले तो एसपी सेलिंग प्राइस, और कितने वस्तु के क्रय मूल्य, तो 16 वस्तु के क्रय मूल्य यानी 16 गुने सीपी के बराबर है। आप सीपी से एसपी का यहाँ रेशियो निकालिएगा तो सीपी उस साइड है, एसपी को उस साइड भेज लीजिएगा तो 28 बट्टा सोलह होगा, और 28 बट्टा सोलह को 4 से काटिएगा तो सात बट्टा चार होगा, यानी उसका क्रय मूल्य सीपी 7 था, विक्रय मूल्य 4 है, यानी 7 का सामान 4 में बेचे तो हानि होगा ना, तो लाभ वाला तो आंसर नहीं होगा। ये भी आपका आंसर नहीं है, ये भी आपका आंसर नहीं है, आंसर हानि वाला होगा। कितना का हानि हुआ है, आप कहिएगा 3 का हानि हुआ। किस पर हुआ 3 का हानि, तो 3 का हानि 7 पर हुआ, क्रय मूल्य 7 था और प्रतिशत में लाना है तो 100 से गुना, और तीन बट्टा सात जो है ना लगभग 42% के आसपास जाएगा। एक बट्टा सात आपका 14% के आसपास है, तो तीन बट्टा सात उसका 3 गुना यानी 42% के आसपास हानि होगा। कहाँ है 42 के आसपास? ऑप्शन नंबर सी में बयालीस दशमलव आठ छह प्रतिशत की क्या है, हानि है। तो आज का सेट यहीं पे समाप्त होता है। आपको प्रश्न अच्छा लगा हो आज का, आज का क्लास बढ़िया से आप सीखे होइएगा। आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें तथा अपने दोस्त साथी के बीच शेयर करें और उन्हें भी बताएं कि देखो वहां पे इतने अच्छे तरीके से सॉल्यूशन बताया जा रहा है, आप लोग उठ हाँ आके आप लोग यहाँ से अपना ज़्यादा से ज़्यादा फायदा उठाइए। फिर मिलते हैं हम अगले क्लास में, तब तक के लिए bye bye, love you, take care.
से संबंधित अपराध।